हेलों वेल्कम बैक टू रेरेन मार्टिन कंप्लेट ग्रामर सिरीज तो आज के वीडियो में हम लोग चैप्टर 14 पढ़ेंगे और चैप्टर 14 में आर्टिकल्स आर्टिकल्स हम किसको बोलते हैं आर्टिकल्स आप लोग स्कूल के टाइम में भी बहुत बार पढ़ेंगे एं और दूसरा आर्टिकल्स क्या होता है दा होता है हाला कि यह चीज देखने में बहुत छोटा सा चीज लगता है लेकिन बहुत ही कंफ्यूजिंग है तो बिलकुल मैं आपको लॉजिक के साथ कंसेप्ट के साथ बताऊंगा हालना कि हमारे स्कूल के टाइम में ऐसे चीज बताई गई यह आर्टिकल के बारे में जैसे कि अगर रिवर का नाम हो तो हम धया लगा देते हैं किसी माउंटेन का स्टिर् जो जो नाम हो दो धया लगा देते हैं ठीक हैं तो हमें रटा रटा है चीज बताया गया हमारा जो concept है ना article को ले करके वो build नहीं हो पाया तो actual में ध्यान देना है कि article जो ना बहुत logic का चीज है देखने में बहुत छोटा लगता है बट इसमें बहुत logic है जो आपको मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा तो सभी लोग एक बार इसको लाइक और शेयर कर दिजेगा session को तो ध्यान देना तो रेनन मार्टिन के book से हम लोग पढ़ रहे concept मैं अपना बताऊंगा मैं चीजों को simplify करने का कोसिस करूंगा जैसा कि मैंने अभी तक सभी chapter में किया है और आप लोगों की बहुत अच्छे response मुझे मिल रह रहता है तो इसकारण से एक दो दिन कभी कभी वीडियो आपको रेन मार्टिन पर नहीं मिल पाता है लेकिन हां मैं कूशिच करता हूं कि आपके वीडियो रेगुलर रहे तो आज हम लोग chapter 14 पढ़ेंगे और एक बात मैं आपको बता देता हूं कि आर्टिकल थोड़ा सा ब इसमें ठीक है तो देखिए क्या लिका हुआ है दे अजेक्टिव से हाँ दे अजेक्टिव ए एन अड़ और यूज्वाली कॉल्ड आर्टिकल्स अब देखो आर्टिकल में जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि ए और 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 यह जो चीज है ना ए एन और द यह हमारा आठिकल है कि और यह एक परकार का एजेक्टिव ना अर्टिकल्स आर एजेक्टिव जिसे हमढ़ा टे धर म्हां एक इन तो दे डिटर्माइनर का काम होता है डिटर्मीन करना ठीक है डिटर्मीन करने का मतलब होता है किसी चीज को फिक्स करना तो आर्टिकल किसको फिक्स करता है आर्टिकल किसके पहले लगाते हैं आर्टिकल हम लगाते हैं नाउन के पहले किसके पहले किसी नाउन के पहले तो आर्टिकल क्या करता है उस नाउन को determine करता है determine करने का मतलब है कि उसको fix करता है तो ध्यान देना में आप जानेंगे कि इसमें कितने टाइब के article होते तो आर्टिकल दो टाइप के होते हैं एक होता definite article और एक होता indefinite article तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैं example से समझाने का कोशिश करूँगा आप लोगों को तो देखें जैसे कि यहां पर हमने यहां पर हमने एक एक्जामपल लिया एक्जामपल में हमने लिखा एक्जामपल में हमने लिखा मैन लिखा अब देखो मैन क्या है मैन एक नाउन है जो हमने लिखा मैन यह एक नाउन है यह एक नाउन है in का मतलब क्या हो गया noun हो गया अब देखो man एक common noun है common noun मुझे पता है कि आप लोग अब तक समझ गया होंगे क्योंकि common noun वाले chapter में already complete कर दिया हूँ मतलब जो noun का chapter था इसमें वो मैं पहले ही complete कर चुका हूँ तो common noun का मतलब वैसा noun जो सभी के लिए common हो ठीक है तो man बोलने से कोई भी man हो सकता है तो ध्यान देना जिस man के बारे में मैं बता रहा हूँ जिस man के बारे में हम लोग जो मैं बता रहा हूँ क्या आपको पता है कि मैं किस man के बारे में बात कर रहा हूँ कि आपको पता है कि मैं किस man के बारे में बात करूँ कि आप इसको जानते हैं सर बिल्कुल भी नहीं जानते हैं तो जिसके बारे में आपको कुछ पता नहीं है तो वो चीज क्या है वो चीज हमारे लिए definite है कि indefinite है वो चीज हमारे लिए indefinite है तो आपको देखो आर्टिकल का क्या function होता है आर्टिकल का function होता है कि noun को fix करना किस sense में fix करना definite और indefinite sense में fix करना अगर noun indefinite है तो वहाँ पर हम indefinite article a और n में से कोई लगाएंगे और अगर noun definite है fix है तो वहाँ पर हम क्या करेंगे दा लगाएंगे बात समझ में आ रहे हैं तो यहाँ पर जिस man के बारे में हम बात कर रहे हैं यह definite है कि indefinite है sir indefinite है तो indefinite रहेगा तो भी हम इसको determine करेंगे indefinite article लगा करके और अगर definite रहेगा तो भी हम इसको क्या करेंगे fix करेंगे the लगा करके तो हर हाल में आपको common noun के पहले article देना पड़ेगा अगर वो definite नहीं है तो आपको an देना पड़ेगा और अगर definite है तो द देना पड़ेगा बट article आपको देना पड़ेगा ठीक है उसके बाद हम zero article के बारे में भी जानेगा जहांपर कोई भी article नहीं लगता है तो चुके यहां पर यह man क्या यह indefinite है तो अगर यह indefinite है तो इसके पहले हमें ए लगाना पड़ेगा इसके पहले हमें ए लगाना पड़ेगा ठीक है बात समझ मारे बिल्कुल ध्यान से गौर से समझेगा example को सारा खेल example पर ही है लेकिन देखो मैं फिर से sentence को मतलब एक example में देता हूँ जैसे man whom I helped man whom I helped अब जरह बताना मैं किस man की बात कर रहा हूँ अब बताना किस man की बात कर रहा है अब यहां पर फिर से हमने man लिखा है ठीक है तो second example में मुझे बताना कि यहां पर किस man की बात हो रहा है man whom I helped मतलब वो आदमी जिसे जिसे मैंने मदद किया जिसको मैंने help किया तो वो आदमी वो man जिसको मैंने help किया तो बताना कि यहां पर यह जो man है यह definite है या indefinite है वह कौन सा आदमी सर जिसे आपने help किया यहाँ पर मैं बोलूँगा कि कौन सा आदमी सर मुझे पता नहीं कि कौन सा आदमी लेकिन यहाँ पर मैं बोलूँगा कि कौन सा आदमी तो आप बोलेंगे सर वो आदमी जिसको आपने help किया तो यहाँ पर क्या हो रहा है यह information किस चीज़ से जुड़ा हुआ है यह इस man से जुड़ा हुआ है तो अगर किसी noun से related अगर कोई information उसके साथ जुड़ा हुआ है जो उसके बारे में ही बात कर रहा है तो वो चीज हम लोगों के लिए definite हो जाता है तो इसलिए यहाँ पर जो man हमने लिखा यह हो गया definite और अगर यह definite हो गया तो हमें क्या करना पड़ेगा हमें इसके पहले article 2 लगाना पड़ेगा हमें इसके पहले article 2 लगाना पड़ेगा बात समझ में आ रहे है तो यहाँ पर हमने क्या क्या indefinite से इसको denote किया और यहाँ पर हमने इसको definite से denote किया यहाँ पर हमने इसको definite से denote किया तो यहाँ तक आपको definite और indefinite का concept आपको clear है पस इस session के बाद मैंने PDF को create कर लिया है उसके बाद मैं PDF टेलिग्राम पर upload कर दूँगा so don't worry about that तो यह बात आपको समझ में आ गया को उसे हम कहते हैं indefinite उसे हम कहते हैं indefinite के लिए और एक ज जो डुसरा जा आर्टिकल होता है उसे हम कहते हैं definite उसे हम definite article कहते है अब धेखू अधिशनिशन का जून साथ एंडफिनिशन कासि पर आते न है या फिर आ यह हो गया indefinite article और definite article में कौन आता है definite article में the यह हो गया definite article तो दो तरह के article होते है indefinite article और definite article अगर noun देखो article का हम प्रियोग कहा करते है noun के पहले करते हैं खास करके common noun के पहले 90% जो article का use होता है common noun के पहले होता है common noun के लिए होता है क्योंकि article का सबसे ज़्यादा जरूरत किसको है common noun क्यों है क्योंकि common noun अपने आप में fix नहीं होता है उसे fix करना पड़ता है proper noun तो पहले से fix होता है अगर मैंने किसी इंसान का नाम ले लिया जैसे मानके चलो कि इस आदमी का नाम है,tu जब नाम बोल रहा हूं तो यह automatic fix हो जा रहा है इसको article की जोरत नहीं है क्योंकि आपने उसका नाम बता दिया ठीक है तो यह automatic fix है तो यह कैसा noun है राहुलिक proper noun है और proper noun को article का जोरत नहीं पड़ता है generally जोरत नहीं पड़ता है ठीक है लेकिन यहाँ पर यह common noun है common noun को आपको fix करना पड़ेगा otherwise जो वो audience होगा जो आपके बात को सुनेगा उसको नहीं पता चल पाएगा कि आप definite इंसान के बारे में बात कर रहे है कि indefinite इंसान के बारे में बात कर रहे है definite चीज के बारे में बात कर रहे है कि indefinite चीज के बारें बात कर रहे हैं, तो इसलिए आपको आर्टिकल दे करके fix करना पड़ेगा, तो यहाँ पर चुकि इस noun का sense बन रहा था कैसा indefinite तो हमने indefinite आर्टिकल लगाया और यहाँ पर देखो same noun है यहाँ पर sense कैसा बन रहा था definite तो आने यह आपकर definite आर्टिकल डाल लगाया तो यह चीज आपको अब तक clear हो गया होगा चलिए अब आगे के चीज dija देखते हैं आगे के चीज दीखते हैं तो यहाँ पर हम आर्टिकल का use कहा कहा करेंगे King I आपको यह चीज तो आपको किलर हो गया कि definite article और indefinite article क्या होता है तो definite और indefinite article में और भी चीजे मैं आपको बताता हूं कि कब-कब हम जानेगे को definite है कब-कब हम जानेगे को indefinite है तो पहला तो example मैंने बताया कि अगर कोई noun अगर उससे जुड़ा हुआ कोई भी information आपके पास नहीं है तो वह indefinite है अगर आपके बारे आपके पास उसके बारे में किसी भी noun के बारे में कोई जनकारी नहीं है ना तो speaker को सही से जनकारी ना तो listener को जनकारी है ठीक है तो वह indefinite होता है और अगर किसी noun से related अगर हमारे पास थोड़ा से भी कुछ जनकारी है तो वो definite बन जाता है तो यह चीज तो मैंने आपको पहले बताया दूसरा देखू मैं एक्जामपल देता हूं चीज़ों को मैं एक्जामपल से ज्यादा समझाने का कोशिश करूँगा विकेस एक्जामपल से चीज़े हमें बहुत आसानी से समझ में आद डॉक्टर डॉक्टर ट्रेटेड मी हैं डॉक्टर ट्रेटेड मी हैं डॉक्टर ट्रेटेड मी हैं अब देखो यहां पर मैंने दो जगा ब्लैंक स्पेस छोड़ा है यहां पर दो सेंटेंस है एक सेंटेंस है डॉक्टर केम डॉक्टर केम और दूसरा सेंटेंस देखो ब्ल सेंटेस है डॉक्टर ट्रिटेड में यानि डॉक्टर आया और डॉक्टर ने मेरा इलाज किया तो यहां पर एक blank space यहाँ पर है और एक blank space यहाँ पर है आपको बताना है कि यहाँ पर कौन सा आर्टिकल लगाएंगे पहले वाले sentence में कौन सा आर्टिकल लगाएंगे और दूसरे वाले sentence में कौन सा आर्टिकल लगाएंगे तो पहले वाले sentence में हम आर्टिकल लगाएंगे ए इंडेफिनि यहां पर article, indefinite, article ए लगा रहे हैं, और एक बढ़ आप उसी noun के पहले आप क्या कर रहे है द लगा रहे है, ऐसा क्यों कर रहे है सर, तो ध्यान दिजेगा, किसी भी discussion में, किसी भी story में, अगर किसी noun के बारे में पहली बार चर्चा हो रहा है, अगर किसी noun के बारे में हम पहली बार जान रहे हैं पहली बार हम उसका चर्चा कर रहा है तो उस समय तक वो noun हमारे लिए indefinite होता है तो मुझे बताना यह जो sentence मैंने बोला कि doctor आया और doctor ने मेरा इलाज किया तो यह बात हम सबसे पहले बोले कि doctor आया तो यानि कि पूरे sentence में पूरे कहानी में हम इस noun का जिकर पहली बार कर रहे हैं तो अगर आप किसी भी noun का जिकर अगर पहली बार कर रहे हैं किसी भी sentence में किसी common noun का जिकर आप पहली बार कर रहे हैं तो उस समय क्या होता है वो noun हमारे लिए indefinite होता है तो यह क्या है यहाँ पर noun indefinite है तो इसलिए हम यहाँ पर indefinite article ए लगा रहे हैं लेकिन अगर हम second sentence की बात करें doctor treated me अब जरह बताना कौन सा doctor भाई वो doctor जो आया तो क्या इस doctor का जिकर हम पहली बार कर रहे हैं कि पहले भी कर चुके हैं जर पहले भी कर चुके हैं इस noun का जिकर हम पहले यहाँ पर भी कर चुके यानि कि अब हम उसका जिकर second time कर रहे हैं तो यानि कि अगर किसी noun का जिकर अगर आप दुबारा करते हो या फिर किसी noun की चर्चा पहले ही हो चुकी है तो वो हमारे लिए definite होता है तो इसलिए यहां पर यह क्या होगा definite बन गया तो इसलिए हमने क्या क्या यहां पर यहां पर हमने दर लगाया आद समझ मारी इस कारण से यहां पर हम यह क्या करें दर लगा रहे है आई होप यह चीज आपको clear हो गया होगा चलिए कुछ नया चीज़ देखते हैं अब हाँ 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 देखें निक्स्ट क्या है नेक्स्ट एक्जाम्पल मैं लेता हूँ यहां पर जैसे देखो ध्यान देना मान के चलो कि यहां पर यहां पर मैं एक सिच्वेशन दे रहा हूँ इस सिच्वेशन को आप समझने का कोशिश करेंगे इस सिच्वेशन को आप समझने का कोशिश करेंगे ठीक है यहां पर एक हॉल है ठीक है एक मिटिंग हॉल है या कोई सेमिनार होल है ठीक है यहां पर कुछ लोग है यहां पर कु यहाँआपर इसको आदमी मान लेना हो सब् Prevention को यहाँ पर इस हॉल में कितने लोगे इस हॉल में बहुत सारे लोग है ठीक है तो हिस अ Japaj पर जितने भी लोग है उसमें से एक इंसान ऐसा है जिसको मैं बहुत अच्छी तरह से जानता छिसको मैं जानता हूं तो इसी situation पे मैं आपको एक sentence दे रहा हूँ sentence क्या है sentence oke no eana dash man as i know dash man अब आपको बताना है कि यहां पर जो इस halls में जितने लोग है ना जितने आदमी है उसमें से एक man को मैं जानता हूँ तो sentence क्या बना I know dash man अब आपको बताना है कि यहाँ पर हम यह जो blank space है यहाँ पर हम क्या लगाएंगे यहाँ पर हम article a लगाएंगे I know a man कहेंगे या I know the man कहेंगे आप बदाएगे फटाफट कि इसमें क्या होगा तो इसमें हम क्या करेंगे इसमें हम लगाएंगे article आप में से बहुत सारे लोग बोलेंगे कि इसमें हम द लगाएंगे क्यों द लगाएंगे आप कहेंगे सर द इसलिए लगाएंगे क्योंकि इस इंसान को तो हम जानते हैं लेकिन केवल आपके जान लेने से देखिए केवल मेरे जान लेने से यानि केवल speaker को जान लेने से वो चीज़ definite नहीं हो जाता है तो एक बात हमेसा ध्यान रखिएगा कि अगर speaker किसी के बारे में जानता है तो definite नहीं है definite तब होगा जब listener को भी वाइडिफॉल्ट वाथ पता होना चाहिए तो मैं बोल रहा हूं कि यहां पर जितने भी लोग है उ उसमें से एक इंसान को मैं जानता हूं भई मैं जानता हूं आपको पता है कि मैं किस इंसान के बारे में बात कर रहा हूं मैं इसके बारे में बात कर रहा हूं मैं इसके बारे में बात कर रहा हूं आपको तो पता ही नहीं कि मैं किसके बारे में बात कर रहा हूं तो यहां प भी हो तो अगर आप सोच रहे हैं कि यहां पर हम द लगा देंगे तो सई हो जाएगा बिल्कुल भी नहीं यहां पर आपको ए लगाना पड़ेगा यहां पर आपको ए लगाना पड़ेगा क्यों यह लगाना पड़ेगा I know a man ठीक है यहां द हम नहीं लगाएंगे द तब लग लिन अब देखो इस कम्रे में या इस हॉल में एक इंसान है इस कम्रे में या इस हॉल में एक इंसान है जिसको मैं जानता हूँ आई नू आई नूद ट्समांड अब मुझे आप बताना कि इसमें क्या लगाएंगे अब जो मैंने नया situation दिया इसमें हम क्या लगाएंगे? I know das man. इसमें क्या लगेगा? I know das man. चलिए बताइए, इसमें हम क्या लगाएंगे? तो यहाँ पर देखें, मैं जिस इंसान को जानता हूं, क्या आपको पता है कि मैं किस इंसान के बारे में बात कर रहा हूं? आप बोलेंगे जी सर आप नहीं भी बताएंगे तो भी हमें by default पता चल जाएगा क्योंकि यहाँ पर एक ही इंसान है और जब एक ही इंसान है तो यहाँ पर by default आपके बताए भी ना भी मुझे पता चल गया है कि आप किस के बारे में बात कर रहे है अगर मेरा इससारा इस तरफ है तो लगात हैं तो यहाँ पर हम ट्विस आर्टिकलム किया लगाते हैं यहाँ पर हम लगांगे यहाँ यहाँ पर I I know the man होगा और यहां पर I know a man होगा क्यों कि मान के चलो कि हमको पता है कि कहां किस इंसान के बारे बात कर रहे बट आप चाह करके भी इतने भीड में आपने डिसाइड कर पाओगे कि मैं किसके बारे में बात कर रहा हूं तो इसलिए जब कहीं पर भी किसी सिच्वेशन वागर सिंगल पर्सन के डिसकेशन हो रही है किसी स्पीकर के सामने तो हाँ पर क्या होगा ना कि स्पीकर और लिसनर दोनों को पता चल जाएगा बात उसको बताने के जोरत नहीं है और उस केस में वो नाउन डेपनिट बन जाता है तो यह लॉजिक है बिल्कुल काम करता है अगर स्पीकर करेंगे आर्टिकल के तो बहुत सारे कुश्टेंस आपको इसी लॉजिक पर मिलेगा तो आई होप आपको यह बात समझ में आगया अब देखते हैं आगे का चीज़ है कि देखो नेक्स क्या है उसके बाद ध्यान रखना है और लिट मी टेक सम मोर एक्जेंपल अब बात करते हैं इंडेफिनिट आर्टिकल का अब हम बात करते हैं इंडेफिनिट आर्टिकल का देखो इंडेफिनिट आर्टिकल में कौन कौन आता है इंडेफिनिट आर्टिकल में आता है ए और एन आता है ए आता है और एन आता है तो हम इसका यूज कहां करेंगे तो ध्यान देना है कि आर्टिकल ए का यूज कहां करना और आर्टिकल एन का यूज कहां करना है सबसे पहले तो बात है कि इनका यूज हम करते हैं इन्डेफिनिट सेंस के लिए इनका use हम करते हैं indefinite अगर noun indefinite हो तो हम इसका use करते हैं ठीक है लेकिन a कब करेंगे और an का use हम कब करेंगे तो हम a का use करेंगे before before a consonant sound before a consonant sound और दो आपको sound पे चलना है आपको अच्छा बहुत सारे लोग बोलते हैं ले अगर Vowled Sound हो तो हहाँ पर आप एन लगा देना लेकिन आपको Symbol पर नहीं चलना है आपको sound पर चलना है है तो इसलिए यहां पर मैं क्या बोल रहा हूं waż कॉंसोंट्ट लेटर नहीं कॉंसोंट्ट नहीं साद होना चाही है और एन का यू जैसे एक यूज हम document के पहले करते हैं तो अन का या यू उप करेंगे इसको करेंगा वर्वल है यहां लिख देतों विफोगष याँ एक याउज करेंगे स यक तो एक अध्या Hm आपको देता हूं कि एक्जाम्पल देखों क्या है कि एक्जाम्पल में कुछ लिखता हूं यहां पर जैसे पहला एक्जाम्पल है कि जैसे हमने यहां पर लिखा कि जैसे हमने लिखा यहां पर औरेंज कि दूसरा एक्जाम्पल है कि यह वन रुपी क्वाइन कि थर्ड इग्जाम्पल है अंब्रेला अंब्रेला पूर्थ इग्जाम्पल है पर यूणिवर्सिटी ए यूणिवर्सिटी कि चलिए कुछ और एक्जाम्पल लेते हैं हाँ उसके बाद हमने लिखा यहां पर कि जैसे हमने लिखा यहां पर कि इंब्ले लिखा हमने यहां पर उसके बाद है जैसे हमने लिखा honest honest man honest man यहां हमने hotel लिखा ठीक है तो यहां ध्यान देगे हम जैसे यहां पर हमने लिखा member तो यहां पर जो example हमने लिखा इन example में आपको article A और N लगाना है कहां पर A लगेगा कहां पर N लगागा आपको A और N से आपको feel करना है इन examples को तो ध्यान देंगे हम हमें sound पे काम करना है vowel और consonant sound पे काम करना है तो देखो यहां पर कौन सा नावन है औरेंज है तो औरेंज जब हम बोलते हैं तो पहला साउंड क्या है पहला साउंड का या वावल का है तो हम और बोल रहे है तो पहला साउंड किसका है वावल का है तो अगर यहां पर यह वावल का साउंड दे रहा है तो यहां पर हम क्या में आप こ concentrate sound अधे समय आप डि лай उसटा या वहाहन चुक्त जब हम हिंदी में लिखेंगे वल ल ConteSt argumentоп टो ध्यान देना यहां पर अगर आप लेटर को फालो करेंगे तो फिर आप गडबड़ हो जाएंगे Ken pneu यह पर वी है और लेकिन दोनों जगां यह वम sound नहीं दे रहा है पहले वाले में यह sound दे रहा है वावल का और दूसरे वाले में sound दे रहा है consonant का तो इसलिए आपको पहले बोल करके देखने कि sound किसका है तो इसलिए यहाँ पर हम यहां से निकल रहा है University और यहां क्या होता है यह a consistent sound होता है तो इसलिए यहां पर हम ए उनिवर्सेटी नहीं करेंगे बलकि इय उनिवर्सेटी करेंगे यहां पर यह होगा है उसके बाद यहां देना mba तो mba क्या है का अब्रिवेशन एक शाट फॉर्म है ठीक है जिसका प्रतेक लिटर का अलग-अलग फुल वर्ट में मिनिंग निकलेगा तो आपको यहां पर अपर अपर प्रतेक लिटर को अलग- उअधी करेंगे यह पर हम इस और सालेंट होता है हम इसको हॉनेस्ट नहीं पड़ते हैं हम इसको अनेस्ट पड़ते हैं और honest जब पढ़ते हैं तो यह किस sound से शुरू है यह commence से सुरूर रहे हैं तो इसलिए यहां पर क्या करेंगे An honest man करेंगे An honest man जब हम hotel पढ़ते हैं तो hotel में हठी हो और हो कैसा sound तो है에 what a hotel हो जाएगा तो इसके बाद member member किसे व पढ़ रहे हैं माँ से और या किसका साउंड हो गया कॉंसेनेंट साउंड हो गया तो क्या करेंगे ए लगाएंगे तो यहां पर आपने देखा कि आपको कूल मिला करके किसको फॉलो करना यहां पर आपको साउंड को फॉलो करना ना कि लेटर को फॉलो करना क्योंकि देखेंगे तो यहां भी ओ साउंड है यहां भी ओ लेटर है यहां भी ओ लेटर है तो अगर कोई अगर आप ऐसे रटलो कि वोवल लेटर से स्टार्ट होगा तो हम क्या करेंगे हम आर्टिकल एन लगा देंगे भाई वोवल से यह भी स्टार्ट हो रहा है तो क्या करें यहां पर हम यहां पर भी हम एन लगा दें न ध्यान रखना है कि ऐसा कभी कभी होता है कि वावल दिखने वाले लेटर किसका साउंड प्रेड्यूस करता है यहां पर एक जो यू है पहले वाले में यह वावल का साउंड दे रहा है दूसरे वाले में यह कॉंसरें का साउंड दे रहा है तो इसलिए आपको फॉलो किसका कर हो तो यह बात आपको समझ में आ गया है यह indefinite article ए और अन पर एकम एकां करेंगे लिए इंकाया करेंगा ठीक हैस तो सबसे पहले तो ए और अन में मैंने आपको डिफरेंस बताया ठीक है अब मैं आपको को बताऊंगा कि यह indefinite article है लेकिन लेकिन indefinite article ए और n का यूज हम और किसके किसके लिए करते कौन-कौन से सेंस के लिए करते हैं तो मैं आपको अभी सेंस बताता हूं सबसे पहले आप इसको फोड़ा सा मैं हट जाता हूं ताकि सभी कुश्चन आपको दिखाई दे छीक है अच्छा उसके बाद मैं अब बता रहा हूं कि आर्टिकल ए एन का यूज हम किसके किसके लिए करते हैं लिए हैं तो इसका यूज जानेंगे हम तो इसका यूज हम करते है इसका यूज हम करते है इसका यूज हम करते है इसका यूज करते है इंडेफिनिट नाउन बताने के लिए इसका यूज हम करते है इंडेफिनिट नाउन बताने के लिए पहला यूज तो इसका ये है दूसरा यूज हम इसका करते हैं किसके सेंस में इसको हम यूज करते हैं कोई इंडिवीजूल बताने के लिए कोई भी इंडिवीजूल बताने के लिए इंडिवीजूल का मतलब हो गया कोई एक वेक्टी या एक वस्तो फिर इसका use हम करते हैं one के sense में one के sense में भी करते हैं इसका use हम all के sense में भी करते हैं इसका हम use any का भी sense में करते हैं इसका use हम some के sense में भी करते हैं इसका use हम some के sense में भी करते हैं और इसका use जो है हम पर के सेंस में भी करते हैं इसका यूज हम पर के सेंस में भी करते हैं तो यह सारा सेंस है इसका ठीक है तो और भी इसके कुछ सेंस बनेंगे सबसे पहले मैं इसके बारे बताता हूं नहीं और भी नहीं इतना ही है बस इतना ही है इंडेफिनिट नाउन ए इन इन सभी सेंस के लिए यूज होता है ठीक है तो चलिए ध्यान दिजिएगा जैसे मेरा पहला एक्जाम्पल है हमने लिखा यहां पर जैसे हमने लिखा यहां पर I helped a man I helped a man तो यहां पर जो हमने बोला I helped a man तो यहां पर ध्यान देगा कि मैंने एक इनसान का मैंने एक आदमी को help किया कॉंससा आदमी आपको पता है कि सर हमें नहीं पता है कॉंसा प्रूब कोई एक इंडिवीज़ल होगा कोई भी एक इंडडेफिनिट परशन हे हो मुझे और साथी साथ मुझे यह बता ना कि मैंने कितने लोगों को हेल्प किית कि सब को किया किसी एक इंसान को किया अपने तो यहां पर यह एक किसी इंडेफिनिट इंडिवीजुल की बात कर रहे हैं इंडेफिनिट इंडिवीजुल की भी बात कर रहे हैं कि इंडेफिनिट इंडिविजुल की भी बात कर रहा है ठीक है उसके बाद में अगला एक्जामपल लेता हूं एक्जामपल से चीजे बहुत आसानी से क्लिर होती है अब जैसे ध्यान देना यहां पर हमने यहां पर एक सेंटनेंस लिखा कि आइकेंड ड्राइव आइकेंड ड्राइव आइकेंड ड्राइव आकार आइकेंड ड्राइव आकार अब देखो इसका क्या सेंस बन रहा है देखो आइकेंड ड्राइव आकार आइकेंड ड्राइव आकार तो मैं कार चला सकता हूं कोई भी कार देखो यहां पर एका मतलब क्या हो गया यहां पर एक की कार चला सकता हूँ और नहीं चला सकता हूएं में गार चला सकता हूँ तो यहाँ पर जो ये में चलाथ I can drive any car, I can drive all cars, अगर मैं बोल रहा हूँ कि I can drive a car, तो इसका मतलब क्या है, कि मैं car चला सकता हूँ, वो car चाहे कुछ भी car हो, कोई भी car हो, वो कोई भी car हो, यानि जो भी car आजा है, all cars या फिर any car, तो यहाँ पर जो article a है न, यह any और all के sense में भी use हो रहा है, तो यह बात आपक से समझ में आ रहा है, तो हमने क्या बता है, कि indefinite article a n का प्रयोग आप, any और all के sense में भी कर सकते हैं, ठीक है, चलो और example लेते हैं, देखो और example क्या है, नेक्स एक्जाम्पल है, हाँ, जैसे हमने बोला, अरोहित, क्या यह sentence सही है, तो ध्यान दिजिएगा, सबसे पहले तो आप सोचेंगे कि रोहित एक proper noun है, और proper noun से पहले हम कोई article नहीं लगाते हैं, बेट यहाँ पर यह जो article a है, इसको लगाना सही है, क्यों सही है, क्योंकि इसका जो use हो, इसका जो हम use कर रहे हैं, यह सम का sense में कर रहे है, और यहाँ पर सम का मतलब क्या हुआ, यहाँ पर सम का मतलब वह certain, यहां पर सम का मतलब हुआ certain यानि कोई मतलब जैसे बोलेंगे न कि हम इसको दो तरीके से बोलेंगे देखो ध्यान देना अगर मैं बोलूँगा कि रोहित आपको call कर रहा है तो इसका मतलब एक रोहित के बारे में मुझे भी पता है रोहित के बारे में मुझे भी पता है मैं उसे परिचित हूं लेकिन अगर मैं बोलूंगा या फिर मैं घर पे हूं और मेरे पपा बोलते है रहे जाओ कोई रोहित तुमको कॉल कर रहा है कोई रोहित कॉल कर रहा है का मतलब क्या मेरे पपा को नहीं पता है का रोहित कॉन है मेरा फोन पड़ा हुआ था और फोन में कॉ ऑला रहा था उसमें रोहित लिखावा था क्यों ह Garlic कोई रोहित कॉल कर रहा है क्यों कोई रोहित का मतलब क्या हो गया है कोई कमहितन हो गया कोई संभ सम्हों कि कोई सटेंड ये जिसके बारे μεं शायद मैं जानता हूं लेकिन मेरे God नहीं जानते हैं ठीक है तो कोई भी ऐसा प्रोफर ना उन रहे हैं जिससे स्पीकर को बहुत ज्यादा उससे बहुत ज्यादा फैमिलियर नहों स्पीकर के स्पीकर के पास उसके बारे ज्यादा जनकारी नहों तो वहां पर हम एक यूज करते हैं एन का यूज करते हैं सम के सें का मतलब certain हो गया ठीक है तो यह बात आपको clear हो गया कि यहाँ पर हम इसको some का sense में कर रहे हैं और example दिखेंगे हम जैसे ध्यान देना जैसे हमने यहाँ पर लिखा I bought a car I bought a car तो भाई मैंने एक car खरीदा अब यहाँ पर यह जो a है किसका sense दे रहा है यह जो save दे रहा है यह one का change दे रहा है कि मैंने कितने car खरीदा मैंने एक car खरीदा यहाँ पर any का sense नहीं कि I bought any car मतलब दुनिया का कोई भी एक खरिद लिए ऐसा नहीं है कि दुनिया का all car खरिद लिये तो यहां पर a का मतलब a नहीं या all नहीं है बलकि यहां पर a का मतलब one है यहां पर a का मतलब क्या है one है तो मैंने आपको क्या बोला कि indefinite article जो a n होता है indefinite article a n होता है आप इसका use one के sense में भी कर सकते हैं यह जो एन है ना यह वन का विकर फॉर्म है तो यहां पर जो सेंटेंस हमने बोला आई बॉट अकार तो यहां पर एका मीनिंग क्या हो गया यहां पर एका मीनिंग हो गया कि आई बॉट वन का आई बॉट वन का तो आपको यह चीज़ पता होना चाहिए आपको ये चीज़ पता होना चाहिए कि A का जो meaning है कब one हो रहा है, कब any हो रहा है कब all हो रहा है, कब sum हो रहा है ठीक है, तो इसलिए मैं इस चीज़ को example से ज़्यादा समझाने का आपको कोशिश कर रहा हूँ ठीक है, उसके बाद next example देखो क्या है next example है हाँ, जैसे हमने लिखा he earns he earns he earns he earns rupees 600 600 a day he earns rupees 600 a day वो क्या करता है, वो प्रती दिन कितना कमाता है 600 रुपय कमाता है तो यहाँ पर a का क्या मिनिंग हो गया यहाँ पर जब हम बोल रहे है a day तो यहाँ पर a का मतलब हो गया पर यहाँ पर a का मतलब हो गया पर ठीक है तो he earns Rs. 600 a day इसका मतलब हो गया कि Rs. 600 per day यहां पर A किस का सेंच हो गया तो मैंने आपको क्या बताया कि article indefinite article सबसे पहले A और N में क्या difference तो A और N में difference यही है कि अगर आपका जिस noun के पहले आप article A या N लगा रहे है अगर उस noun का पहला sound अगर वोवल साउं्ड है तो आप उसके पहले न लगाएंगे और अगर उस नाउन का पहला साउंड अगर consonant sound है तो आप उसके पहले a लगाएंगे और आर्टिकल a एन किसके केटीग्री में आता है in definite article के category में आता है तो indefinite article के use कहां कहां करेंगे तो सबसे पहला चीज कहां करेंगे अगर कोई noun हमारे लिए indefinite है तो इसके पहले एन का use करेंगे अगर कोई indefinite individual के बारे में बात करें यानि कोई एक वेक्ति अवस्तु है जो कि indefinite है तो indefinite individual के लिए हम लोग ये उस करेंगे अच्छा article an का use हम करेंगे one का sense में any का sense में all का sense में sum का sense में और per का sense में तो जैसा कि example से सारा चीज मैंने आपको बताया and I hope कि आपको यहां से बहुत कुछ आपका article से related जो misconception होगा वो आपका clear हुआ होगा जो भी doubt होगा क्योंकि यहां पर मैंने बहुत जादा चीज़े पहले सा slide में भरने का कोशिश नहीं किया मैंने logic पर काम किया हलाकि book में आपको बहुत सारे चीज मिल जाएंगे लिखा हुआ धेर सारा चीज लेकिन मैंने उसको simplify करने का कोशिश किया ताकि आपको चीजे main चीज देखो क्या main चीजे कि कितने सारे चीज लिखे हुए उससे नहीं है main चीजे कि उसका logic हम समझ रहे नहीं समझ रहे हैं उसका concept हमें समझ में आ रहे हैं कि ए क्या आ रहे हैं तो article का actual concept यह होता है तो यहां पर Chili क्रूट नहीं पर अयदे कि हम धिक्रसरे औक वारा जहते है कि हम कैसे पाचानेगे कोई noun definite है, नाउन definite है, तो simple सी बात, अगर किसी noun के बारे में आपके पास कोई जानकारी नहीं है, то हो noun definite है, अगर किसी noun के बारे में आपके पास थोड़ा सा भी जानकारी है, तो वह definite है मतलब उसके पहले द्या लगाएंगे उसके बाद ध्यान देना है अगर किसी नाउन का जिक्र हम पहली बार कर रहे हैं किसी भी कहाने में किसी भी कॉंटेक्स्ट में हम किसी नाउन का जिक्र जो है discussion जो है हम पहली बार कर रहे हैं तो वह indefinite है लेकिन अगर उसी noun का जिक्र आप दुवारा कर रहे हैं या फिर उस noun का जिक्र पहले ही हो चुका है तो वह noun हमारे लिए definite है ठीक है तीसरा देखो ध्यान से समझना है कि अगर किसी noun के बारे में speaker जानता हो बोलने वाला जानता हो लेकिन listener को नहीं पता हो कि speaker किसके बारे में बात कर रहे हैं तो यह indefinite है लेकिन speaker और listener दोनों को पता हो कि किस noun के बारे में बात हो रही है तो यह definite होता है तो पहला part में मुझे यही बताना था कि article क्या होते है definite और indefinite article होते है the का use कहां करेंगे an का use कहां करेंगे कैसे पहचानेंगे कि noun definite है यह indefinite है तो part 1 में मुझे बस यही बताना था part 2 में मैं आपको specially बताऊंगा कि article the का यूज कहा का करते हैं स्लाजिक एलबे आपको ओसके बारे में वताऊंगा यांटे का कहा Нहीं होता है तो आहे दो विडियो और आएगा और फिर आपका यह आपको चैक्टर कम्प्लीट हो then it is a good bye.